हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Engineers Adda247 पर। मेरा नाम है Abhishek Kaushik. Indian coast guard की तरफ से एक नोटिफिकेशन आ गया है भाई, उस पर एक बार बात कर लेते हैं, क्या क्या वैकेंसीज हैं, क्या क्या एग्जाम पैटर्न है, क्या है क्या है, सब कुछ पता कर लेते हैं, है ना। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। क्या एसएसबी इंटरव्यू भी देना पड़ेगा आपको, वो भी इस पर भी बात कर लेते हैं। तो जो नोटिफिकेशन है वो वेबसाइट से आप देख भी सकते हो और मैं आपको यहाँ भी दिखा देता हूँ। ये है नोटिफिकेशन। आपको पता है जो Indian coast guard है वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से ये एक तरह से नोटिस मान सकते हो आप, है ना। 8 सितंबर से लेकर 22 सितंबर से इसके फॉर्म भरे जाएंगे ऑनलाइन। eligibility criteria की अगर हम बात करें तो किस किस पोस्ट के लिए निकली हुई है, पहले उस पर बात कर लेते हैं। पोस्ट ऑफ नाविक जनरल ड्यूटी के लिए, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए, यांत्रिक Indian Coast Guard में ये सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए निकली हुई है। डोमेस्टिक की अगर बात करें नाविक की, तो वो टेंथ पास चाहिए उनको किसी भी बोर्ड से, ठीक है। नाविक की बात करें तो टेन प्लस टू चाहिए, और यांत्रिक की बात करें तो टेन प्लस टेंथ पास चाहिए एजुकेशन बोर्ड से, और डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन। तो जितने भी आपके डिप्लोमा वाले वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए बेहतरीन मौका आ चुका है आपका, ठीक है। एक बार बात कर लेते हैं क्या क्या इन पे चीज़ें चाहिए हमें, है ना। और अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे तो इंजीनियरिंग ऑफ ड्यूरेशन थ्री और four years approved by the All India Council of Technical Education, ठीक है, ठीक है। आगे बात करते हैं हम, बेसिकली तीन चीज़ों में है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा, मैकेनिकल में डिप्लोमा या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा अगर आपके पास है तो आप इस फॉर्म को जरूर फिल कर सकते हैं। कैसे कैसी पोस्ट है, कितनी कितनी पोस्ट है, एक बार वो बात कर लेते हैं। अगर हम जनरल ड्यूटी की बात करें नाविक की, तो उसमें लगभग दो सौ साठ वैकेंसीज टोटल है। ये डिस्ट्रीब्यूशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। डोमेस्टिक ब्रांच में तीस, यांत्रिक मैकेनिकल में पच्चीस, इलेक्ट्रिकल में बीस और यहाँ पे पंद्रह, ठीक है। ये वैकेंसीज आपको दिखाई दे रही है। इसमें सबसे बड़ी बात जो आप सोच रहे होंगे कि सर वो बता दो कि एग्जाम पैटर्न क्या है, क्या क्या करना है, ये सब चीज़ें बता दो, है ना। तो अगर हम बात करें कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है, कैसे कैसे सिलेक्शन होने वाला है, उस पर एक बार बात कर लेते हैं, चर्चा कर लेते हैं। तो बेसिकली अगर आप देखोगे यहाँ पे तो स्टेजेस में चीज़ें हैं, है ना। स्टेज वन इन्होंने लिख रखा है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की, है ना। पहला उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो अगर डॉक्यूमेंट सारे आपके पास अवेलेबल हैं तो आप पास ही माने जाओगे इस फर्स्ट पॉइंट के हिसाब से, नहीं तो आप यहीं पे फेल हो जाओगे। उसके बाद बायोमेट्रिक रिकॉर्डिंग आपको आ, करनी पड़ेगी, अंडरगो मतलब उसके थ्रू जाना पड़ेगा आपको, है ना। उसके बाद पॉइंट नंबर थ्री में देखो, पॉइंट नंबर थ्री में क्या है, नाविक अगर हम बात करें डोमेस्टिक की, उसमें सेक्शन वन है ना, पासिंग मार्क्स आपको थर्टी चाहिए you are, E W S और ओबीसी के लिए, सत्ताईस मार्क्स आपको चाहिए एस सी एस टी के लिए। नाविक जीडी में आपको सेक्शन वन प्लस सेक्शन टू और आपको पास होना पड़ेगा इंडिविजुअली सेक्शन वन और सेक्शन टू में कंपलसरी है, वो सेपरेटली अलग अलग, ठीक है। यांत्रिक इलेक्ट्रिकल में भी इन्होंने दे रखा है, और चीजें क्या क्या आने वाली है रिटन टेस्ट में वो देख लेते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात तो वो है, है ना।
सेक्शन वन की अगर मैं बात करता हूँ, सेक्शन वन में मैक्सिमम मार्क्स साठ नंबर है, पैंतालीस मिनट आपको दिए जाएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन है साठ, साठ क्वेश्चन पैंतालीस नंबर के। कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड है, बीस क्वेश्चन मैथ्स के, साइंस के, इंग्लिश के, रीजनिंग के और जीएस के। पासिंग मार्क्स तीस परसेंट, तीस नंबर आपको लाने पड़ेंगे ही पड़ेंगे इसमें। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन साठ नंबर है, मतलब पचास परसेंट आपको सिक्योर करना पड़ेगा जनरल और ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात कर रहे हैं तो। सिलेबस टेंथ तक ही पूछा जाएगा आपका। सेक्शन टू की आप यहाँ पे चीजें देख सकते हो, मैथ्स पच्चीस और फिजिक्स पच्चीस आएगी, ये टेन प्लस टू का होगा, है ना, वो सिलेबस यहाँ पे देखने को मिलेगा। तीस मिनट में पचास क्वेश्चन आपको सोल्व करने होंगे यहाँ पे। सेक्शन थ्री की बात करें, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले वही आएगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के पचास क्वेश्चन। सेक्शन फोर की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक्स से आएंगे, और सेक्शन फाइव की बात करें मैकेनिकल इंजीनियरिंग के, मतलब डिप्लोमा वाले क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, है ना। स्टेज वन तो ये कंप्लीट होगी। स्टेज टू में आप देखोगे computer based examination ratio available vacancies के हिसाब से शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा आपको सेक्शन स्टेज टू के लिए, है ना। और उसमें आपका अलग से आ, ये वो आएगा, एडमिट कार्ड आएगा, है ना। स्टेज टू की ड्यूरेशन अगर हम बात करें एक से दो दिन चलेंगी, will be conducted the allotted centre पे, ठीक है। स्टेज टू जो है involve the following examination which are only in qualifying nature. तो स्टेज टू के सिर्फ क्वालिफाइंग है, है ना, इधर प्रोविजनली और पास और फेल, या तो आपको पास कर दिया जाएगा या आपको फेल कर दिया जाएगा। स्टेज टू की बात करें, पहला है असेसमेंट अडेप्टेबिलिटी टेस्ट, है ना। तो बायोमेट्रिक वेरीफाइड कैंडिडेट जो है वो ओएमआर बेस्ड एक असेसमेंट टेस्ट के थ्रू गुजरेंगे, है ना। रिजल्ट जो है वो एक घंटे के बाद आपका बता दिया जाएगा और जो कैंडिडेट इसमें पास होंगे, जो क्वालिफाइंग करेंगे, वही आपका नेक्स्ट फेज में जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है। उसके बाद आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, ये भी पास और फेल का ही है, पीएफटी जिसको हम बोलते हैं, फिजिकल फिटनेस टेस्ट। ये अगर हम बात करें तो इसमें 1.6 किलोमीटर की आपको रनिंग करनी है सात मिनट में, 20 स्क्वाट्स अप करने उठक बैठक आपको, और 10 पुशअप आपको लगाने हैं, है ना। ये तो सब कर लेंगे। उसके बाद ये आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ दोबारा से, है ना। और इन्होंने दे भी रखी है वैलिडिटी जो, अच्छा ये तो वैलिडिटी है। फिर उसके बाद मेडिकल, इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन आपका होगा। इसके बाद जब जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाते हैं आपके, उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि preparation of the final merit list आपकी बनेगी स्टेज थ्री के लिए, है ना, ठीक है। स्टेज थ्री में, स्टेज थ्री जो है, थर्ड जो है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोविजनली पास और फाइनल यहाँ पे देखा जाएगा। और उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट होगी, मेडिकल आपका चेक किया जाएगा कहाँ, आईएनएस चिल्का पे, है ना। तो आईएनएस चिल्का पे आपको जाना पड़ेगा। फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा सारे के सारे जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनके आईएनएस चिल्का पे। Conducted final merit on the gap between the appeal medical examination conducted stage two recruitment process and the date of reporting जो है आईएनएस चिल्का पे होने वाली है, ठीक है। जो कैंडिडेट हुआ not found medically fit in the final final medical examination पे, वो इनरोल नहीं कर पाएंगे ट्रेनिंग के लिए, इन्होंने साफ साफ यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है।
तो थोड़ा सा रिग्रेस प्रोसेस है, आपको पता ही है जब भी हम डिफेंस के किसी भी जॉब में जाते हैं तो वहाँ थोड़ा सा रिग्रेस प्रोसेस आपको देखने को मिलता है, चाहे वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में इंडियन आर्मी की हो, इंडियन नेवी की हो, Indian Coast Guard की हो, है ना। तो बेसिकली स्टेप वाइज स्टेप आपको फिल्टर किया जा रहा है। फर्स्ट स्टेज पे ही आपको एक रिटन टेस्ट के थ्रू गुजारा जाएगा। उस सेकंड स्टेज में ओनली क्वालिफाइंग नेचर के हैं, लेकिन वहाँ पे पास और फेल का ही है। थोड़ा एडेप्टेबिलिटी टेस्ट और वो सब होंगे, ओ एम आर सीट पे आपको चीज़ें होंगी, वहाँ साइकोलॉजी आपको चेक की जाएगी, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है, ये सब होगा। उसके बाद आपको फाइनल स्टेज जो है, स्टेज फोर जितने भी हैं वो सारे कैंडिडेट जो है ट्रेनिंग होंगे I N S Chilka पे, to submit the original document during the stage three and verification सारे फिर यहाँ पे कर लिए जाएंगे। उसके बाद आपको सर्विस मतलब ट्रेनिंग में कर दिया जाएगा। यह कहाँ से अप्लाई कर सकते हो आप? Join Indian coast guard dot C D C DAC dot in, इस वाले इस वेबसाइट से आप अप्लाई कर सकते हो इस फॉर्म को। जितने भी डिप्लोमा वाले स्टूडेंट है वो इस फॉर्म को जरूर अप्लाई कर सकते हैं, है ना। अलग अलग डिप्लोमा है और सबसे बड़ी बात है कि आपको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर काम करने का मौका मिल जाएगा Indian Coast Guard के साथ, है ना, जो कि एक बहुत बड़ी बात होगी, बहुत गर्व की बात होती है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर काम करना, ठीक है। तो होपफुली इस एग्जामिनेशन को सब भरेंगे, इस फॉर्म को जब भरेंगे और सब अपीयर होंगे, जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो इस फॉर्म को जरूर भरना, ठीक है। अच्छा फॉर्म है, अगर आपका मन भी नहीं है तब भी भर सकते हो, क्योंकि एक एक्सपीरियंस आपको मिल जाएगा डिफेंस फोर्सेस से कैसे डील करना है या कैसे वो काम करती हैं, थोड़ा थोड़ा आइडिया आपको जरूर लग जाएगा, है ना, जो कि आपको लगना भी चाहिए, ठीक है। Thank you so much. अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और अगर सेशन पसंद आया तो थम्स अप कर देना, लाइक कर देना। Thank you so much guys, bye bye, take care.